नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। NAVODAYA VIDYALAYA SAMITI यानी कि एन वी एस के तरफ से नोटिफिकेशन को रिलीज किया गया है for several T G T and P G T post. तो क्या क्या लोकेशन से जो है वैकेंसी रिलीज किया गया है, कौन कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसी है, टोटल वैकेंसीज कितना है, कैसे आपको अप्लाई करना है, सारा सब कुछ डिटेल्स में चेक करेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको सारे इन्फॉर्मेशन के बारे में पता चले। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए to get all the notifications. And मेरे चैनल पे जो कम्युनिटी सेक्शन है वहाँ पे भी जाके आप लोग डेली चेक करें। वहाँ पे भी मैं अदर जॉब नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए हर दिन अपलोड करती रहती हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगे then video को जरूर लाइक करें, कमेंट में अपना कोई भी डाउट्स या फिर आ, कोई भी डाउट्स या फिर कोई भी क्वेरीज के बारे में बताएं। I am here to clear all your doubts and then share कीजिए उन लोगों के साथ जिनको भी ये वीडियो देखने की जरूरत है। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स दिए गए हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक जो है आपको अकॉर्डिंगली यहाँ पे मिल जाएगा। टी जी टी एंड पी जी टी के लिए अलग अलग से यहाँ पे गूगल फॉर्म का लिंक आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं स्टेट जो है वो अलग अलग स्टेट है, like M P, Chhattisgarh and Odisha, तीनों अलग अलग स्टेट में यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाला है। टी जी टी के लिए अलग है एंड पी जी टी के लिए भी अलग दिए गए हैं। ठीक है, अब कौन कौन से सब्जेक्ट है वो एक बार देख लेते हैं, like Hindi, English, mathematics, science, social science, Odia, computer science, physical education, male female, then music, art, librarian and vocational teacher. P G T के लिए पीजीटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए अगर देखें तो Hindi, English, mathematics, physics, chemistry, biology, computer science, information technology, history, geography, economics, commerce. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज किया गया है। ह्यूज वैकेंसीज के साथ नोटिफिकेशन को रिलीज किया गया है। अलग अलग स्टेट में यहाँ पे आपका जो है जॉब पोस्टिंग होने वाला है। ठीक है, उसके बाद चलते हैं आपका सैलरी पे। तो सैलरी देखिए यहाँ पे आपको दोनों अलग अलग स्टेशन के लिए यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। लाइक नॉर्मल स्टेशन में अगर आपका रिक्रूटमेंट होता है then आपको यहाँ पे thirty five thousand seven fifty rupees per month मिलेगा। बट अगर हार्ड स्टेशन में होगा पीजीटी पोस्ट के लिए तो forty two thousand two fifty rupees per month आपको मिलने वाला है। नॉर्मल स्टेशन के लिए thirty four thousand one twenty five rupees per month यहाँ पे रखा गया है for T G T post and चालीस हजार छह सौ पच्चीस रुपए आपको मिलेगा for hard station for T G T post के लिए। ठीक है, अपर एज लिमिट आप देख सकते हैं फिफ्टी इयर्स यहाँ पे रखा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए जो ईमेल आईडी है वो आपका करेक्ट होना चाहिए एंड जो वैलिड ईमेल आईडी यानी कि आप जो रोज यूज करते हैं, रोज रेगुलरली आप चेक करते हैं, उसी को आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है, because सारे कम्युनिकेशन जो है वो आपका मेल के द्वारा ही किया जाएगा। ठीक है, एंड एक मेल आईडी से जो है आप एक ही पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एक मेल आईडी से मल्टीपल पोस्ट में अप्लाई करेंगे तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं आप जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा शॉर्ट लिस्टिंग होने के बाद, एंड then यहाँ पे आपका पर्सनल टॉक यानी कि इंटरव्यू होगा। तो ये अलग अलग वेन्यूज में होगा, सब्जेक्ट वाइज अलग अलग सब्जेक्ट के लिए अलग अलग जगह पे होगा, जो स्टेट है वो भी अलग है एंड लोकेशन भी यहाँ पे अलग होगा। तो कौन सा वेन्यू आपका होने वाला है वो आपका कॉल लेटर आपको सेंड कर दिया जाएगा बाय मेल, तो इसीलिए जो मेल आईडी है बहुत ही ध्यान से आपको देना है, ठीक है। उसके साथ साथ आपको इंटरव्यू के दिन आपको क्या क्या लेके जाना है, जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका printed and self attested copy आपको साथ में रखना है। उसके साथ साथ जितने भी सारे आपके पास सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है सभी में सेल्फ अटेस्टेड करके आपको साथ में लेके जाना है, along with government issued I D proof, कोई भी हो सकता है, voter card, Aadhaar card, driving licence etcetera, ठीक है। उसके बाद देखिए cut off date for determining the eligibility will be first July twenty twenty four. Next यहाँ पे आप जो अलग अलग वेन्यू है वो आप यहाँ से देख सकते हैं कि कौन कौन से वेन्यूज में जो है आपका सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे आपका जो इंटरव्यू एंड जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो होने वाला है। लाइक मध्य प्रदेश के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट है। मध्य प्रदेश के जो संबल श्यामपुर जो जगह है, डिस्ट्रिक्ट है, Sehore district and Bhopal district के लिए अलग अलग सब्जेक्ट है एंड सीहोर डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग सब्जेक्ट है। उसके बाद छत्तीसगढ़ के लिए अलग है एंड उड़ीसा के लिए भी अलग से यहाँ पे सब्जेक्ट्स रखा गया है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन पर। तो क्वालिफिकेशन देखिए पीजीटी के लिए तो दो साल का इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स अगर आपने कंप्लीट किया है from regional college of education of N C E R T with minimum fifty percent marks तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बट उसके साथ साथ आपका बीएड भी कंप्लीट होना चाहिए in the concern subject and teaching proficiency in English English Hindi दोनों में, दोनों मीडियम में आपका प्रोफिशिएंसी होना चाहिए, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट नोट दिया गया है, like B Ed B Ed degree is not required for the candidates who have undergone four years, यानी कि चार साल के इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स जिन्होंने कंप्लीट किया है उनके लिए B Ed degree is not mandatory. B Ed degree आपकी आपको कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में अप्लाई करने के लिए मास्टर्स डिग्री में आपका कौन सा सब्जेक्ट होना चाहिए। तो यहाँ से आप देख ले, जैसे कि इंग्लिश के लिए इंग्लिश, हिंदी के लिए हिंदी, फिजिक्स के लिए physics, applied physics, electronics physics and nuclear physics, chemistry के लिए केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, मैथमेटिक्स के लिए मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स के लिए economics, applied economics, business economics and then biology के लिए बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे like botany, zoology, life sciences, biosciences, genetics, microbiology, biotechnology, molecular biology, plant physiology, ठीक है। उसके बाद देखिए हिस्ट्री के लिए हिस्ट्री, ज्योग्राफी के लिए ज्योग्राफी एंड कॉमर्स के लिए अगर देखा जाए तो अगर आपने कॉमर्स को कॉमर्स विद अकाउंटिंग किया है, कॉस्ट अकाउंटिंग या फिर फाइनेंशियल अकाउंट की अकाउंटिंग किया है as a major subject of the study, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर आपने एमकॉम किया है इन अप्लाइड और बिजनेस इकोनॉमिक्स में तो आप कॉमर्स के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं, ठीक है।
उसके बाद चलते पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए। तो अगर आपने एमएससी कंप्लीट किया है इन कंप्यूटर साइंस और IT या फिर एमसीए किया है, उसके साथ बीएड डिग्री आपके पास है, तो आप यहाँ पे बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ साथ जो देखिए यहाँ पे जो लास्ट कॉलम्स में जो है डिजायरेबल क्वालिफिकेशन दिए गए हैं, यहाँ पे वर्किंग नॉलेज वगैरह, टीचिंग एक्सपीरियंस वगैरह, ये सब यहाँ पे डिमांड किया गया है। यानी कि मैंडेटरी तो नहीं है, बट अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया है, अगर आपके पास नहीं भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे विदाउट this qualification आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद चलता है टीजीटी पोस्ट के लिए। तो ट्रेन ग्रेजुएट टीचर पोस्ट के लिए देखिए चार साल की अगर आपने इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया है of regional college of education of N C E R T with minimum fifty percent marks, तो आप यहाँ पे एलिजिबल होते हैं। अदरवाइज अगर आपने बैचलर डिग्री किया है, ठीक है, with at least fifty percent marks, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए वही इंपॉर्टेंट नोट है कि B Ed degree is not required for the candidates who have undergone four years integrated degree course. तो जिन्होंने चार साल के इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया है उनके लिए B Ed degree is not the mandatory qualification. इसके साथ साथ आपका सीटेट पास होना चाहिए, यानी कि central teacher eligibility test and B Ed degree आपका कंप्लीट होना चाहिए in the concern discipline. Competence to teach through English and Hindi, मतलब कि इंग्लिश सॉरी इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में आपका जो है टीचिंग प्रोफिशिएंसी होना चाहिए। अब यहाँ पे भी आपको जो है टीजीटी के लिए भी जो है आज सारे सब्जेक्ट्स यहाँ पे दिए गए हैं, यानी कि इलेक्टिव सब्जेक्ट्स आपका कौन सा होना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट में अप्लाई करने के लिए, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए टीजीटी लैंग्वेज के लिए, यानी कि टीजीटी उड़िया के लिए सेम है, like concern regional language as a subject और elective subject in all three years of the degree course and then C TET pass आपका होना चाहिए, बीएड डिग्री is mandatory. उसके बाद टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए अगर देखा जाए तो बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, यानी कि B C A from a recognised university. उसके साथ साथ आपका यहाँ पे C TET qualification and B Ed degree is mandatory. Okay, next T G T art के लिए देखिए डिग्री आपके पास होना चाहिए in fine arts crafts from a recognised university, उसके साथ B Ed. T G T physical education teacher male female both यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, तो इसके लिए बैचलर डिग्री आपके पास होना चाहिए और फिजिकल एजुकेशन डिग्री यानी कि B P Ed from any recognised institution. Music के लिए बैचलर डिग्री इन म्यूजिक होना चाहिए आपके पास, एंड लाइब्रेरियन के लिए डिग्री यूनिवर्सिटी डिग्री आपके पास होना चाहिए in library science from a recognised institution, ठीक है। या फिर अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है with one year diploma in library science, graduation आपका कोई भी डिसिप्लिन में हो सकता है, बट उसके साथ अगर आपने डिप्लोमा किया है एक साल का in library science from a recognised institution, तो आप यहाँ पे एलिजिबल होते हैं एंड अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन में ही वर्किंग नॉलेज को यहाँ पे डिमांड किया गया है ऑफ इंग्लिश एंड हिंदी और अदर रीजनल लैंग्वेज।
Then यहाँ पे और भी बहुत सारे है like hospitality and tourism, then hotel management, financial and market management, जो कि आप लोग यहाँ पे पोस्ट ऑफ इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चेक कर सकते हैं, ठीक है। अपर एज लिमिट पहले ही बता दिया था जो कि फिफ्टी इयर्स यहाँ पे रखा गया है। तो यही है नोटिफिकेशन थर्टीन पेजेस का एंड बहुत ही जो है कॉम्पैक्ट नोटिफिकेशन को रखा गया है, जितना इन्फॉर्मेशन हो सके सारे इन्फॉर्मेशन दिया गया है, बट यहाँ पे कॉम्पैक्ट लिया सब कुछ। तो यहाँ पे लास्ट डेट देखिए, यहाँ पे छब्बीस अप्रैल को लास्ट डेट रखा गया है, छब्बीस अप्रैल आप यहाँ पे लास्ट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तीनों जगह मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा में आपका रिक्रूटमेंट होगा। तो पोस्टिंग जो है अलग अलग जगह पे होगा। यहाँ पे देखिए जो इंटरव्यू है आपका वो उसका टेंटेटिव एक डेट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, लाइक सिक्सटीन्थ मई को tentative dates for physical interview, जो कि सिक्सटीन मई को हो सकता है। अगर बाद में ये चेंज भी हो सकता है, तो इसीलिए रेगुलरली आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो फॉलो करते रहना है। ये, ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप क्लिक करके जो नोटिफिकेशन है उसको रीड कर सकते हैं एंड अलग अलग एप्लीकेशन का फॉर्म आपको यहाँ पे मिल जाएगा। गूगल फॉर्म है ये, ठीक है। अलग अलग टी जी टी एंड पी जी टी के लिए अलग अलग गूगल फॉर्म आपको देखने को मिलेगा। तो ये नोटिफिकेशन नंबर भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं। NAVODAYA VIDYALAYA SAMITI रीजनल ऑफिस भोपाल की तरफ से नोटिफिकेशन को रिलीज किया गया है। तो चलिए एक बार ऑफिशियल वेबसाइट देख लेते हैं। भोपाल रीजन है NAVODAYA VIDYALAYA SAMITI। यहाँ पे आके नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते ही आपको राइट हैंड साइड में लेटेस्ट सर्कुलर में एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगा, जो कि contractual appointment of T G T P G T के लिए यहाँ पे निकाला गया है, ठीक है। तो ये सारे जो आपका रिक्रूटमेंट होने वाला है कॉन्ट्रेक्चुअल पे होने वाला है, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे। उसके बाद देखिए दूसरा एक टैब ओपन हो जाएगा। सॉरी, ये टैब तो यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, ये नोटिफिकेशन का टैब है, यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। मतलब कि मैं दिखा रही थी रिक्रूटमेंट में आके नोटिफिकेशन और वैकेंसीज, तो यहाँ पे नहीं मिलेगा आपको। सीधा वेबसाइट पे आके लेटेस्ट लेटेस्ट सर्कुलर जो है वहां पे क्लिक करेंगे तो सीधा आपका पी डी एफ जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो मेरी तरफ से सभी कैंडिडेट्स के लिए all the very very best. And यहाँ पे रेसिडेंशियल स्कूल है, इसीलिए जो है आपका यहाँ पे रहना खाना यानी कि जो आपका स्टेइंग एंड जो फूड है वो फ्री है, ठीक है। तो ये भी एक अपॉर्चुनिटी, ये भी एक जो बेनिफिट्स है वो आपको मिलने वाला है। एंड सैलरी मैंने बता दिया कितना कितना होने वाला है, तो सारा सब कुछ मैंने क्लियर कर दिया है। उसके बावजूद अगर किसी के मन में कोई डाउट्स या फिर कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है। एंड मैं हंड्रेड परसेंट ट्राई करूंगी आपका जो डाउट्स है वो क्लियर करने के लिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, कमेंट में बताएं एंड शेयर कीजिए आप, आपके नॉन फ्रेंड्स या फिर रिलेटिव के साथ। तो चलिए वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.